Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, neet 21 के बारे में latest update ये है कि NTA डायरेक्टर श्री विनीत जोशी ने कल 11 मार्च 2021 को कंफर्म किया है कि neet 21 साल में एक बार पेन एंड पेपर मोड पर कंडक्ट होगी और इसकी एग्ज़ाम डेट जल्द ही रिलीज़ कर दी जाएगी। इससे पहले एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने ये बताया था कि neet 21 का सिलेबस सेम neet 2020 जैसा ही रहेगा, हालांकि इसमें इंटरनल चॉइस क्वेश्चन होंगे। कहने का मतलब यह है कि इस बार neet 21 के लिए कोई किसी प्रकार की चेंजिंग नहीं होगी। काफ़ी सारे स्टूडेंट इस बात को लेकर कंफ्यूज थे कि इस बार neet 21 के लिए कोई चेंजिंग होगी क्या, तो मैं उन स्टूडेंट को बता दूं कि इस बार neet 21 के लिए किसी प्रकार की कोई चेंजिंग नहीं होगी, ये पेपर neet 20 जैसा ही रहेगा। neet 20 की तरह ही neet 21 कंडक्ट करवाया जाएगा। अभी जल्द ही 2-4 दिन के अंदर ही एग्ज़ाम डेट अनाउंस होने वाली है और इसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। तो जैसे ही ये एग्ज़ाम डेट अनाउंस हो जाएगी और एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे तब मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप स्टडी में लगे रहें, आपको स्टडी के लिए जितना समय मिल रहा है उतना ही अच्छा है। अभी मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूं कि एग्ज़ाम डेट डिले होने से 21 के सेशन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि neet 20 का सेशन भी let start हुआ था और इसी को मैनेज करते हुए neet 21 के सेशन लेट होने से भी कोई ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों, मिलते हैं नई अपडेट नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।